हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आशीष, आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे इस चैनल पे। आज मैं आपके साथ में जो टॉपिक डिस्कस करने वाला हूं वो है Uttar Pradesh के top 10 Private medical college के बारे में। दोस्तों, आप लोगों की तरफ से काफ़ी रिक्वेस्ट आया था जहां पे आप चाहते थे कि हम आपके साथ में एक ऐसा वीडियो शेयर करें जहां पे यूपी के top 10 Private medical college की रिवाइज लिस्ट आपके साथ में शेयर करें। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको टॉप 10 मेडिकल कॉलेज के बारे में उनकी सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन बताऊंगा, उनकी बेसिक इन्फॉर्मेशन जैसे कि उनकी year, number of PG seats, passing percentage क्या है उनका, Expected Cut off. साथ में मैं आपको बताऊंगा उनकी Clinical Stats के बारे में और इनके प्रॉस एंड कॉन्स के बारे में भी आपको बताऊंगा। और यूपी में कुछ ऐसे Private medical college हैं जिनको हम इमर्जिंग कॉलेजेस में से एक मानते हैं, उनके बारे में भी मैं उनकी अच्छाई और एरिया ऑफ डेवलपमेंट के बारे में आपको बताऊंगा। हमारे इस वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा ताकि आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो जाएं और इनके बेसिस पे आप यूपी की काउंसलिंग को अच्छे तरीके से प्लान वे में आप अटेंड कर सकें। हमारे वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। दोस्तों, Uttar Pradesh के top 10 मेडिकल कॉलेज की बात करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि क्यों Uttar Pradesh इतना इंपॉर्टेंस रखता है, क्यों इतना हाईलाइटेड है। सबसे पहला रीज़न ये है कि यहाँ पे ऑप्शंस हर स्कोर के रेंज के बच्चों के लिए, स्कोर ज़्यादा है या फिर कम है, हर केस में कोई ना कोई ऑप्शंस अवेलेबल है। लोएस्ट स्कोर वर्सेस बजट का रेंज, यानी कि स्कोर कम हो या ज़्यादा हो, बजट में बहुत बड़ा गैप नहीं है, ऑलमोस्ट एक जैसा पैटर्न है। हेयर एंड देयर कुछ थाउजेंड्स यानी कि 50,000 या 80,000 रुपीज़ का गैप है या मैक्सिमम 1 लाख रुपीज़ का गैप, इस गैप के साथ में कॉलेजेस अवेलेबल हैं। लो कॉस्ट के ऑप्शन अगर हम लोअर स्कोर पे एक्सपेक्ट करें तो इस तरह के ऑप्शंस हमें किसी और स्टेट में अवेलेबल नहीं है। अगर हम डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो फिर भी लोअर स्कोर पे बजट काफ़ी हाई चला जाता है, जो कि अनअफोर्डेबल हो जाता है बहुत सारे बच्चों के लिए। तो ऐसे केस में जो बच्चे एस्पायर कर रहे हैं मेडिकल प्रोग्राम को लेकर के, उनके लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन निकलता है Uttar Pradesh में, जहाँ पे वो मेहनत करते हैं और जा कर के अच्छा परफॉर्म करते हैं। इसमें भी मैं आपको ऐड करना चाहूँगा, मैंने अभी रिसेंटली कई कॉलेजेस के रिजल्ट को एनालाइज किया और मैंने देखा कि ऐसा नहीं क्या कि सिर्फ हायर स्कोर के बच्चे जा कर के अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। मैंने लो स्कोर से जो बच्चे गए थे उस कॉलेजेस में उनके परफॉर्मेंस को भी देखा और काफ़ी अच्छा फीडबैक मैं आपको देता हूं कि उन बच्चों ने भी बहुत अच्छा एफर्ट लगाया और एक्सपेक्टेशन से बढ़ करके उन्होंने अपना रिजल्ट दिया है।
40% colleges are better than lower rank colleges in other state. बिल्कुल फैक्ट बात है। अगर किसी भी स्कोर रेंज में अगर हम देखें, फॉर एग्जांपल एक ऐसा स्कोर रेंज 500 का स्कोर हम लेते हैं, ऐसे स्कोर रेंज में अगर कुछ डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ को छोड़ दें तो प्राइवेट में अच्छे ऑप्शंस कहीं पे भी नहीं मिल पाएंगे जो कि Uttar Pradesh के कंपैरिजन में अच्छे हैं apart from Andhra Pradesh and Telangana. Language and food की बात करें तो खास करके नॉर्थ इंडिया में जो बच्चे बिलोंग करते हैं उनके लिए हिंदी स्पीकिंग स्टेट और खाना अपने माहौल जैसा, तो ये उनके लिए बहुत बड़ा एक एडेड एडवांटेज हो जाता है, जिसकी वजह से Uttar Pradesh एक कंफर्टेबल जोन होता है उनके लिए और अडेप्टेबिलिटी उनके लिए काफ़ी ईजी हो जाती है। इस वजह से Uttar Pradesh काफ़ी पॉपुलर है। Future progress in terms of PG seats, जिस हिसाब से Uttar Pradesh में गवर्नमेंट हर साल नए नए मेडिकल कॉलेजेस खोल रही हैं और आने वाले टाइम में इन कॉलेजेस में पीजी प्रोग्राम्स को भी स्टार्ट किया जाएगा, तो इस हिसाब से मैं फोरसी कर पा रहा हूँ कि पीजी की सीट्स बहुत ज़्यादा बढ़ करके सामने निकल करके आने वाली हैं Uttar Pradesh में। तो जो बच्चे यहाँ से पढ़ाई कर रहे हैं उनको ये फ्यूचर बेनिफिट मिलेगा। 50% colleges have shown remarkable progressive approach. Colleges को जब हमने उनका फीडबैक लिया है बच्चों से, तो एकेडमिक्स को लेकर के बहुत अच्छा साउंड वो कर रहे हैं और कॉलेज बहुत अपने आप को पुश कर रहे हैं एक अच्छे लेवल पे अपने रेपुटेशन क्लेम करने के लिए, और ये एक अच्छा साइन है अगर कॉलेज इस डायरेक्शन पे मेहनत कर रही है तो। कनेक्टिविटी भी एक बहुत बड़ा इशू होता है और Uttar Pradesh से सराउंडेड है लगभग 9 ऐसे स्टेट जिनके लिए कनेक्टिविटी काफ़ी ईजी होता है, इस वजह से Uttar Pradesh में लोग बहुत ज़्यादा प्रेफर करते हैं। Colleges have received recognition within its stipulated time. इसका मतलब ये है कि जो परमिटेड कॉलेज को लेकर के एक प्रेशर था लोगों को मन में, जो स्ट्रेस था, वो भी क्लियर हो गया है। प्राइवेट कॉलेजेस जो Uttar Pradesh में उन्होंने अपने तय टाइम पे, यानी कि पहले बैच जो उनकी पास आउट हो रही हैं, इस टाइम पे उन्होंने अपना रिकॉग्निशन अटेंड कर लिया, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब हम बात करते हैं Uttar Pradesh के top 10 private medical college के बारे में। दोस्तों ये हमारा अपना ओपिनियन है, हमारे ऑब्जर्वेशन है, जिसको हमने स्टैटिस्टिकली वेरीफाई किया है, हमने कॉलेजेस को पर्सनली देखा है, फीडबैक वहाँ पे जाना है लोगों का, जो बच्चे वहाँ पे पढ़ रहे हैं, जो सीनियर बच्चे हैं, जो फोर्थ ईयर में बच्चे हैं, जो इंटर्न हैं, जो रेजिडेंट हैं, उनसे हमने उनके एक्सपीरियंस ली है, जिसके बेसिस पे हमने ये अपना ओपिनियन यहाँ पे शेयर किया है। हो सकता है हमारी ओपिनियन किसी से मैच ना हो, बट हमने कोशिश किया है कि जितनी एक्यूरेसी हम यहाँ पे शो कर सकते हैं ताकि आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हो। यहाँ पे हमने बेसिक इंफॉर्मेशन के बेसिस पे इस स्लाइड में आपको कॉलेजेस को शो किया है। अगले स्लाइड में मैं आपको बताऊंगा Clinical Stats के बेसिस पे कॉलेजेस किस हिसाब से स्टैंड कर रहे हैं। आगे वाले स्लाइड में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि यूपी में इमर्जिंग कॉलेजेस प्राइवेट के कॉलेजेस के कैटेगरी में कौन-कौन से हैं। तो अब हम बात करते हैं यहाँ की कॉलेजेस के बारे में। जो नंबर वन पोजीशन पे श्री राम मूर्ति बरेली, यहाँ पे मैंने जो स्टैट्स लिया है वह ईयर, सीट कितनी है यूजी में, passing percentage, fee, total cost annually और Expected Cut off. तो सबसे पहले श्री राम मूर्ति बरेली की बात करते हैं। 2005 में स्टैब्लिश किया गया था इस कॉलेज को, 100 सीट्स हैं यहाँ पे यूजी की और बहुत ही बेहतरीन पासिंग परसेंटेज यानी कि 97%, यानी कि जो बच्चे M-, MBBS में वहाँ पे एडमिशन ले रहे हैं उनका ये परफॉर्मेंस है कि वहाँ पे जाकर के बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। टोटल कॉस्ट जो आपका आ रहा है sixteen lakh nine thousand three hundred sixty का एनुअली। Expected Cut off यानी कि 500 से 510 के बीच में अगर आपका स्कोर फॉल कर रहा है तो आपके बहुत, अ, क्लियर चांसेस हैं कि आपको ये सीट अलॉट हो जाएगी। एरा मेडिकल कॉलेज सेकंड पोजीशन पे स्टैंड कर रहा है, 1997 यानी कि बहुत ही पुराना कॉलेज है, 150 यूजी सीट्स हैं यहाँ पे, 92% पासिंग परसेंटेज, ये भी एक बहुत अच्छा फिगर है। 280 से 300 का Expected Cut off है जो कि लोअर साइड पे है, इस वजह से क्योंकि यहाँ पे बजट बहुत ज़्यादा है। अगर ये कॉलेज थोड़ा अपने बजट पे वर्कआउट करते तो शायद और भी बच्चे जो मेरिटोरियस थे वो भी इस कॉलेज को ले पाते हैं यहाँ पे एडमिशन और पढ़ने का उनको मौका मिलता। तीसरे पोजीशन पे है Subharti medical college Meerut, one of the oldest college, 1996 में स्टैब्लिश किया गया था, 150 सीट्स है यहाँ पे, 82% का पासिंग परसेंटेज है, fifteen lakh four thousand nine hundred nineteen का टोटल कॉस्ट आएगा, 440 से 450 का एक्सपेक्टेड आप कट ऑफ एक्सपेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे। फोर्थ पोजीशन पे शारदा, जो इसने बहुत अच्छा रिमार्केबल ग्रोथ शो किया है, 2009 में स्टैब्लिश किया गया था इस कॉलेज को, 150 सीट्स हैं यहाँ पे, 87 का पासिंग परसेंटेज है और इस कॉलेज को में आपको 460 से 470 की स्कोर रेंज में एडमिशन मिल जाएगी। तीर्थंकर महावीर जो कि मुरादाबाद में है, 2008 में स्टैब्लिश किया गया था, 150 सीट्स हैं यहाँ पे, 83% जहाँ पे थोड़ा सा इनको वर्कआउट करने की ज़रूरत है। कॉस्टली है कॉलेज, 280 से 300 के स्कोर रेंज में यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाएंगे। सिक्स पोजीशन पे Hind institute of medical science Barabanki, इनके दो कैंपस हैं, बस इस कॉलेज इस कैंपस का ज़्यादा फीडबैक अच्छा है। 2009 में स्टैब्लिश किया गया था, 100 सीट्स हैं यहाँ पे यूजी की, 82% का पासिंग परसेंटेज है। यहाँ पे आपको 420 से 430 के स्कोर रेंज में आपको ऑप्शंस ये मिल जाएंगे। Rohilkhand medical college Bareilly seventh position पे स्टैंड कर रहा है, 2006 में स्टैब्लिश किया गया था, 150 सीट्स हैं यहाँ पे, 94% यानी कि पासिंग परसेंटेज है। श्री राम मूर्ति बरेली के बाद सेकंड पोजीशन पे इसका पासिंग परसेंटेज है और एरा मेडिकल कॉलेज का थर्ड पोजीशन है पासिंग परसेंटेज के बेसिस पे।
400 से 410 के स्कोर रेंज में आपको ये कॉलेज अलॉट हो जाएगा। मुजफ्फरनगर मेडिकल कॉलेज 2006 में स्टार्ट किया गया था, 150 सीट्स है यहाँ पे, 81% पासिंग परसेंटेज है, जहाँ पे इनको थोड़ा वर्कआउट करने की ज़रूरत है। 400 से 420 के स्कोर रेंज में ये कॉलेज आपको अलॉट हो जाएगा। Heritage institute of medical science Varanasi 2015 यानी कि नया कॉलेज है, बट इस कॉलेज ने बहुत अच्छा ग्रोथ शो किया है, 84% का पासिंग परसेंटेज है और 370 से 380 के स्कोर रेंज में ये कॉलेज अलॉट हो सकती है। Rama medical college Kanpur tenth position पे है, 2008 में का एस्टेब्लिशमेंट ईयर है इनका, 100 सीट्स हैं, 83% पासिंग परसेंटेज, जहाँ पे थोड़ा इनको वर्कआउट करने की ज़रूरत है और इनका जो Expected Cut off है वो 360 से 370 का। टेंथ पोजीशन पे और भी कुछ कॉलेजेस थे जिनको हम बहुत डिफ़िकल्ट हमारे लिए हो रहा था, जैसे कि सरस्वती मेडिकल कॉलेज हापुड़, रामा हापुड़, इन कॉलेजेस के बीच में आपस में काफ़ी डिफ़िकल्ट हो रहा था, बट हमने कुछ पैरामीटर्स के बेसिस पे रामा मेडिकल कॉलेज को ऑप्ट किया। अब हम Clinical Stats के बेसिस पे देखते हैं कॉलेज की क्या सिचुएशन है। श्री राम मूर्ति बरेली की, की ओपीडी सबसे ज़्यादा हायर साइड पे है, नंबर ऑफ टीचिंग बेड भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, 1570, ओपीडी 2350 जो कि बहुत अच्छा नंबर है, सीखने के लिए बहुत कुछ मिलेगा यहाँ पे। 121 आईपीडी, पीजी की सीट्स यहाँ पे 87 है, 25 मेजर, 97 माइनर सर्जरीज यहाँ पे होती हैं, तो हर तरह से एक अच्छा एक्सपोजर मिलेगा। टीचिंग फैकल्टी 336 जो कि बिल्कुल एप्ट है। एरा मेडिकल कॉलेज की अब देखते हैं हालत क्या है, 900 टीचिंग बेड हॉस्पिटल है, 1981, अगेन इनका भी ओपीडी बहुत अच्छा है, 98 आईपीडी है, 110 पीजी की सीट्स, यानी कि सबसे ज़्यादा पीजी सीट्स अगर देखा जाए यूपी में तो तीर्थंकर महावीर में 126 है और सेकंड पोजीशन पे एरा मेडिकल कॉलेज का नंबर आ रहा है। इसके बाद में थर्ड पोजीशन पे सुभारती और फोर्थ पोजीशन पे Shri Ram Murti in terms of PG seats. OPD पे अब देखते हैं सुभारती मेडिकल कॉलेज की क्या सिचुएशन है, 938 बेड की टीचिंग हॉस्पिटल है, 1661 का ओपीडी फुटफॉल है, एक एवरेज डेली फुटफॉल है, 21 मेजर, 81 माइनर सर्जरी, 387 फैकल्टीज। तो फैकल्टी के मामले में अगर देखा जाए तो 391 सबसे ज़्यादा एरा मेडिकल कॉलेज में, इसके 387 सुभारती, फिर अगर जाकर के हम देखें तो 336 श्री राम मूर्ति थर्ड पोजीशन पे, फोर्थ पोजीशन पे 320 रोहिलखंड और फिफ्थ पोजीशन पे 318 मुजफ्फरनगर। तो आप देखिए अलग-अलग पैरामीटर्स पे कैसे कॉलेज अपने आप में काफ़ी कम्पिटिटिव हैं। कुछ पैरामीटर्स किस किसी कॉलेज की अच्छी है, किस कुछ पैरामीटर किसी और कॉलेज का अच्छा है और इसके बेसिस पे काफ़ी डिफिकल्ट होता है जज कर पाना। Fourth position school of medical science Sharda है, नंबर ऑफ बेड्स यहाँ पे 1080 है, 1595 का ओपीडी है यहाँ पे, 85 आईपीडी, 72 पीजी सीट्स हैं यहाँ पे, 245 फैकल्टी यानी कि थोड़ा लोअर साइड पे, यहाँ पे इनको वर्कआउट करने की ज़रूरत है और ऑल्दो ये कर भी रहे हैं, जो हमने 2 साल में इस कॉलेज को जिस हिसाब से ग्रो करते हुए देखा है वो काफ़ी अप्रिशिएबल है। तीर्थंकर महावीर मुरादाबाद की बात करते हैं, 960 बेड का टीचिंग हॉस्पिटल है, 1405 ओपीडी, 126 पीजी सीट्स हैं, 17 मेजर, 47 माइनर और 286 इनका फैकल्टी का स्ट्रेंथ है। हिंद बाराबंकी में सबसे lowest number of teaching bed है 540, जहाँ पे इनको अभी हॉस्पिटल पे वर्कआउट करने की ज़रूरत है। 1438 का ओपीडी है, 97 आईपीडी है, डेली एडमिशन्स हो रहे हैं इतने। 51 पीजी सीट्स हैं, यहाँ पे भी थोड़ा सा अभी इनको वर्कआउट करने की ज़रूरत है। 18 मेजर, 48 माइनर सर्जरीज यहाँ पे डेली एवरेज है। 243 फैकल्टी, यानी कि ये भी पार्ट है जहाँ पे इनको वर्कआउट करने की ज़रूरत है। रोहिलखंड मेडिकल कॉलेज बरेली 720 टीचिंग बेड है यहाँ पे, 1175 ओपीडी, थोड़ा सा ओपीडी पे ये मात खा जा रहे हैं। बरेली में एसआरएमएस में जिस हिसाब से ओपीडी का फुटफॉल है उस कंपैरिजन में रोहिलखंड में बहुत गैप है। अब यहाँ पे पीजी सीट्स देखें तो 83 है, जो कि नियर अबाउट एसआरएमएस बरेली को ऑलमोस्ट ये मैच कर रहा है। Faculty Strength बहुत अच्छा है 320। मुजफ्फरनगर मेडिकल कॉलेज में 720 बेड की टीचिंग हॉस्पिटल है, 1168 का ओपीडी है, 87 आईपीडी, 70 पीजी सीट्स हैं, 318 फैकल्टी का स्ट्रेंथ है, जो कि एक अच्छा नंबर है। हेरिटेज कॉलेज ने काफ़ी अच्छा शो किया है अपना ग्रोथ। 715 का बेड है यहाँ पे टीचिंग, 921 ओपीडी जहाँ पे इनको वर्कआउट करने की ज़रूरत है। 35 पीजी सीट्स हैं यहाँ पे, मेजर 11, 43 माइनर। अभी काफ़ी एरिया ऑफ डेवलपमेंट है इस कॉलेज में। 251 फैकल्टी, यहाँ पे भी इनको वर्कआउट करने की ज़रूरत है। रामा मेडिकल कॉलेज कानपुर में 730 बेड की टीचिंग हॉस्पिटल है, 878 ओपीडी, लोअर साइड पे ओपीडी है जहाँ पे अभी इनको थोड़ा वर्कआउट करने की ज़रूरत है। एनीवेज इस टाइम पे कोविड कोविड के वजह से भी काफ़ी इम्पैक्ट रहा है, कई कॉलेज बहुत सफ़र कर रहे हैं जहाँ पे लोग नहीं पहुँच पा रहे हैं। बट आने वाले टाइम में अगर हम ओपीडी के बाद का एरा में अगर देखेंगे तो सिचुएशन बिल्कुल बेहतर होगी और इसमें कोई हमें डाउट नहीं है। 32 पीजी सीट्स हैं, यहाँ पे अभी इनको बहुत वर्कआउट करने की ज़रूरत है। मेजर एंड माइनर सर्जरीज भी लोअर साइड पे है। फैकल्टी 276 एक ठीक फिगर है, बट यहाँ पे भी ये थोड़ा वर्कआउट कर सकते हैं। अब मैं इन top 10 मेडिकल कॉलेजेस की प्रॉस एंड कॉन्स के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले श्री राम मूर्ति बरेली की बात करते हैं। Academics, clinical exposure, consistency, passing percentage, इन मामले में ये कॉलेज बहुत अच्छा स्टैंड कर रहा है। निगेटिव पॉइंट बहुत मुश्किल से हमने आइडेंटिफाई किया है, वो ये है कि ये एक्सट्रीमली डिसिप्लिन्ड है। यहाँ पे कई पेरेंट्स को ये काफ़ी अच्छा साउंड करेगा, बट जो बच्चे हैं वहाँ पे उनसे अगर हम बात करें, they are into professional program और उनको इस लेवल का डिसिप्लिन कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी क्रिएट करता है। एरा मेडिकल कॉलेज लखनऊ की बात करते हैं। एकेडमिक्स रेपुटेशन बहुत अच्छा है, एक्सपीरियंस फैकल्टी है, बट ओवर बजट इनका एक नेगेटिव एस्पेक्ट है। थोड़ा बजट ये अगर रखते बच्चों के लिए तो शायद लोग अफोर्डेबल मान करके कॉलेजेस को और भी ऑप्ट करते, हायर स्कोर वाले बच्चे भी। सुभारती मेडिकल कॉलेज की भी एकेडमिक्स की बहुत अच्छी फीडबैक है, एक अच्छा ओपीडी है, नीट एंड क्लीन हॉस्पिटल है, टीचिंग टीम अच्छी है, पीजी के बच्चे यहाँ पे बहुत सारे हैं, पेनल्टी एक नेगेटिव एस्पेक्ट है जो कि मुझे लगता है काफ़ी इरेशनल अप्रोच है इनका, जहाँ पे ये पेनल्टी जिस हिसाब से इम्पोज करते हैं बच्चों के ऊपर में, वो कहीं ना कहीं उनको डिमोटिवेट करता है, जहाँ पे इनको वर्कआउट करने की ज़रूरत है। शारदा की बात करते हैं, एकेडमिक्स में काफ़ी अच्छा डेवलपमेंट शो किया है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, एक प्लीजेंट इन्वायरमेंट है वहाँ पे। इंक्रीमेंट भी अगर देखा जाए ओपीडी में तो काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री है और अपकमिंग 1500 बेड कैंसर हॉस्पिटल भी एक इनके लिए बहुत बड़ा एडेड एडवांटेज होगा। एक्सपेंसिव है कुछ अदर चार्जेस जो कि इनके नेगेटिव पॉइंट है, इनको अभी अपने फैकल्टी सोर्सेज पे वर्कआउट करने की ज़रूरत है। ऑल ऑल्दो इन्होंने काफ़ी अच्छा वर्कआउट किया है, अच्छे फैकल्टीज़ को उन्होंने लाया है जो कि अच्छे रिनाउंड इंस्टीट्यूशंस में काम कर रहे थे, जैसे कि UCMS, मौलाना आज़ाद, ऐसे ऐसे इंस्टीट्यूशन से लोग आकर के यहाँ पे अपनी सर्विस ऑफर कर रहे हैं। तीर्थंकर महावीर की बात करते हैं अब, रेपुटेशन एक बना हुआ है इस कॉलेज का, highest number of PG seats इनकी एडवांटेज है, ओपीडी भी एक अच्छा है इनका। निगेटिव पॉइंट ये है कि ये काफ़ी एक्सपेंसिव कॉलेज है, जैसे एरा मेडिकल कॉलेज है। हिंद बाराबंकी की बात करते हैं आप, एक ओवरऑल एक अच्छा फीडबैक है बच्चों के तरफ से पढ़ाई को लेकर के, पेशेंट भी अच्छे हैं, एकेडमिक्स अच्छी है, एक अच्छा माहौल है पढ़ाई का। निगेटिव पॉइंट ये है कि हॉस्टल कहीं ना कहीं आपको डिससेटिस्फाइड करेगा। नंबर ऑफ जो बच्चे हैं एक रूम में वो कहीं ना कहीं मुझे लगता है क्या कि ऐसे नहीं होने चाहिए, तीन चार लोगों एक रूम में अकोमोडेट अगर करके रह रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि, कि ऐसा नहीं होना चाहिए। अभी इनको अपने हॉस्पिटल बेड पे वर्कआउट करने की ज़रूरत है, नंबर ऑफ बेड्स काफ़ी कम है यहाँ पे। रोहिलखंड बरेली की बात करें, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा प्लीजेंट आपको लगेगा जा करके, पासिंग परसेंटेज अच्छा है, Faculty Strength अच्छी है, बट इनको अभी हॉस्पिटल में थोड़ा और ट्रस्ट क्रिएट करने की ज़रूरत है। अपने इक्विपमेंट, अपने फैसिलिटीज़ पे अगर ये वर्कआउट करेंगे तो शायद इनकी ओपीडी और इम्प्रूव कर जाएगी, पोटेंशियल है इनके पास में। मुजफ्फरनगर मेडिकल कॉलेज की बात करते हैं, एकेडमिक्स अच्छा है, मेंटेन्ड है, सेफ्टी सिक्योरिटी बहुत अच्छी है, फैकल्टीज़ आप एक बार जब कॉलेज में एंटर करेंगे जिस हिसाब से इनका एक नेगेटिव अप्रोच है लोकेशन को लेकर के, बट आप एक बार जब कॉलेज एंटर करेंगे तो आपको हर जगह पे सेफ्टी महसूस होगी, एक मेंटेन कॉलेज है, आपको हॉस्पिटल में लोग नज़र आएंगे, वार्ड्स में अगर आप जा कर के देखेंगे तो वहाँ पे पेशेंट्स आपको नज़र आएंगे, तो ये एक अच्छा फीडबैक है। थोड़ा इनको वर्कआउट करना है और अपने हॉस्पिटल के ऊपर में थोड़ा इनको लोकेशन के वजह से ये चैलेंजेस फेस करना पड़ रहा है, अदरवाइज़ कॉलेज एक अच्छा स्टैंड कर रहा है। हेरिटेज की बात करते हैं, काफ़ी अच्छा ग्रोथ इन्होंने शो किया है, एक अच्छे पेस पे ये कॉलेज ग्रो कर रहा है और आने वाले टाइम पे काफ़ी ग्रो कर भी जाएगा। कई ऐसे कॉलेजेस हैं जिसको ये काफ़ी अच्छा कंपटीशन देगा और इनकी पोजीशन भी अब आने वाले टाइम पे रैंकिंग में आप ऊपर की तरफ देखेंगे, कंसिस्टेंसी दिख रही है अभी इसमें। अभी इनको अपने क्लिनिकल डिपार्टमेंट्स को ऐड करने की ज़रूरत है अपने पीजी प्रोग्राम में, ओपीडी थोड़ा वर्कआउट करने की ज़रूरत है हॉस्पिटल पे। रामा मेडिकल कॉलेज कानपुर को लेकर के जितनी निगेटिव थॉट्स आ रहे थे 2019 में 2020 में भी इनिशियल लेवल पे, बट जो बच्चे 2020 में गए हैं उन्होंने बहुत अच्छा पॉजिटिव फीडबैक दिया है। तो एक यूटर्न में कहूँगा इन्होंने कॉन्फिडेंस गेन किया है फिर से। बट निगेटिव पॉइंट ये है कि जितना समय इस कॉलेज को मिला है, इस इतने समय में इस कॉलेज ने बहुत अच्छा ग्रोथ जैसा होना चाहिए था वो ऐसा ग्रोथ अटेंड नहीं किया है। अभी हॉस्पिटल पे इनको वर्कआउट करने की ज़रूरत है। अब ये Uttar Pradesh के कुछ प्रॉमिसिंग मेडिकल कॉलेजेस हैं जिनका फ्यूचर बहुत अच्छा ब्राइट दिख रहा है आने वाले टाइम में। सबसे पहले नंबर पे T S Mishra medical college है, काफ़ी प्रॉमिसिंग है, ह्यूज Faculty Strength है, ग्रोथ बहुत अच्छा है। अपने पहले बैच का रिकॉग्निशन इन्होंने बिल्कुल टाइम पे पा लिया है। एरिया ऑफ डेवलपमेंट ये है कि इनको अपने हॉस्टल के इंफ्रास्ट्रक्चर पे वर्कआउट करने की ज़रूरत है और क्लिनिकल प्रोग्राम्स में अभी अप्रूवल लेने की भी ज़रूरत है इनको पीजी के लिए। United Institute of Medical Science जो कि प्रयागराज में है, नया कॉलेज होते हुए भी जिस हिसाब से ये साउंड कर रहा है, जिस हिसाब से कॉलेज अपने पहले साल में अपना एक अप्रोच शो किया है, वो काफ़ी रिमार्केबल है। एकेडमिक्स को लेकर के काफ़ी वेल प्लान्ड है ये लोग, प्रोफेशनल टीम है, एक्सपीरियंस टीम है, एक अप्रोच इनका काफ़ी कॉर्पोरेट है जो कि बहुत अच्छा साइन है। फैकल्टीज़ और ओपीडी को लेकर के अभी है, इस एरिया में इनको वर्कआउट करने की ज़रूरत है। नोएडा इंटरनेशनल भी नए कॉलेज में एक अच्छा साउंड कर रहा है, एकेडमिक्स अच्छी है, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छा है, cadaver ratio one is to twenty five का बहुत अच्छा है। जो बच्चे वहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं उन्होंने अपना फीडबैक शेयर किया है, हमने वहाँ पे जा कर के भी देखा था किस हिसाब से चीज़ें वहाँ पे फॉल कर रही हैं। बच्चों ने बायोकेमिस्ट्री के ऊपर में बहुत अच्छा फीडबैक शो किया, अदर डिपार्टमेंट्स को भी लेकर के किसी तरह का कोई निगेटिव एस्पेक्ट नहीं था। हॉस्टल को लेकर के थोड़ा उन्होंने कंप्लेन बताया कि अभी मैनेजमेंट इस पर कॉल नहीं ले रही है, खाने को लेकर के उनको दिक्कत है, हॉस्टल में रहने को लेकर प्रॉब्लम नहीं है बट खाने को लेकर, तो मुझे लगता है वो वेंडर चेंज होंगे तो ये भी सिचुएशन इनका नॉर्मलाइज हो जाएगा। अभी इनको वर्कआउट करना है अपने फैसिलिटीज़ को लेकर के, फैकल्टीज़ को लेकर के, ओपीडी को लेकर के। नियर बाय लोकेशंस इतनी डेवलप नहीं है, आसपास में कुछ है नहीं, इस वजह से इनको थोड़ा सा परेशानी झेलना पड़ रहा है, बट काफ़ी प्रॉमिसिंग है। आने वाले टाइम में ये कॉलेज हर डिपार्टमेंट में, हर एरिया में अच्छा परफॉर्मेंस शो करेंगे। तो दोस्तों होपफुली आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है। हमारे टीम के साथ कनेक्ट करने के लिए seven six seven eight six seven six double zero one पे कॉन्टैक्ट करिए। अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को ज़रूर लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए।
Say hello to GMU, the one stop shop for all your admission needs. We introduce you to the finest universities and help find the best fit based on your profile. We help with applications and assist with documentation, visas, and even accommodation. With over a decade's worth of experience, 40 university partners in 10 countries worldwide, and more than 5,000 satisfied students, GMU does it all. Fix a meeting with us today.